जय बाबा गुरु गोविंद सिंह। कौन थे चार साहिबजादे? बाबा अजीत सिंह, बाबा जुझार सिंह, बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह। सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी के पुत्र थे। जब इन्होंने अपना बलिदान दिया, उस समय बाबा अजीत सिंह की उम्र सत्रह वर्ष, बाबा जुझार सिंह की उम्र पंद्रह वर्ष, बाबा जोरावर सिंह की उम्र नौ वर्ष और बाबा फतेह सिंह की उम्र महज पाँच वर्ष थी। मुगलों और साहिबजादों में युद्ध। वर्ष 1704 के दिसंबर महीने में आनंदपुर किले को मुगल सैनिकों ने घेर लिया। मुगलों ने गुरु गोविंद सिंह को कहा कि अगर उन्होंने और उनके अनुयायियों ने किले को खाली कर दिया तो वे उन्हें यहाँ से सुरक्षित जाने देंगे और किसी को कोई नुकसान नहीं होगा। गुरु गोविंद सिंह मुगल सैनिकों को सबक सिखाना चाहते थे। लेकिन उनके दल में शामिल सिखों ने गुरु गोविंद सिंह को राजी करके वहाँ से निकलने का मन बना लिया। हालाँकि यह मुगल सैनिकों की एक चाल थी। जब गुरु गोविंद सिंह और उनके अनुयायियों ने बाहर निकलने के लिए द्वार खोला तो मुगल सैनिक उन पर टूट पड़े। बाबा अजीत सिंह ने कुछ मुगल सैनिकों को पकड़ लिया। बाकी मुगल सैनिक सिरसा नदी पार कर गए। बाबा अजीत सिंह ने उनका पीछा किया। इस दौरान गुरु गोविंद सिंह के दो Chhote sahibzaade अपनी दादी माता गुजरी जी के साथ बाकी लोगों से बिछड़ गए, जबकि गुरुजी अपने दो बड़े साहिबजादों और चालीस अनुयायियों के साथ पास के गाँव चमकौर की ओर चल पड़े। वहाँ पर उन्होंने एक किले में प्रवेश किया और उनके पीछे पड़े मुगल सैनिकों के खिलाफ अपनी रणनीति बनाने लगे। मुगल सैनिकों ने जल्दी ही किले को घेर लिया। अजीत सिंह अपने पिता की अनुमति से पाँच सिखों को अपने साथ ले गए और मुगल सैनिकों से भीषण युद्ध आरंभ कर दिया। उन्होंने अपनी अंतिम सांस तक बहुत ही बहादुरी से मुगल सैनिकों का मुकाबला किया। इस मुकाबले में वे बलिदान हो गए। इसके बाद अपने बड़े भाई की तरह ही गुरु जी के दूसरे साहिबजादे बाबा जुझार सिंह ने भी मुगल सैनिकों का बड़ी ही बहादुरी से मुकाबला किया और वीरगति को प्राप्त हो गए। छोटे साहिबजादों का बलिदान। उधर छोटे साहिबजादे बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह अपनी दादी माता गुजरी जी के साथ एक गाँव में पहुँचे। वहाँ उन्हें एक रसोइया गंगू मिला। वह पहले उनके घर में काम कर चुका था। गंगू ने उन्हें अपने घर में शरण दी। जब रात में ये तीनों आराम कर रहे थे तो गंगू ने उनके पास से कीमती सामान और पैसे चुरा लिए। जब माता गुजरी ने अपने सामान और पैसों के बारे में गंगू से पूछा तो वह गुस्से में आ गया और उसने माता गुजरी और दोनों साहिबजादों बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह को सरहिंद के नवाब वजीर खां के सिपाहियों से पकड़वा दिया। इसके बाद उन्हें वजीर खान के किले के एक कमरे में बंद कर दिया गया। अगले दिन जब इन दोनों साहिबजादों को वजीर खान के दरबार में पेश किया गया तो उन्होंने अपनी राजसी गरिमा बनाए रखी और नवाब के सामने झुकने से इनकार कर दिया। वजीर खां ने उन्हें इस्लाम धर्म अपनाने को कहा तो उन्होंने इससे साफ इनकार कर दिया और वे वाहे गुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह का जाप करने लगे। इस पर वजीर खान ने उन्हें यातना देने की धमकी दी, लेकिन वे इससे नहीं डरे। वजीर खान ने साहिबजादों को अपने फैसले पर पुनर्विचार करने के लिए 24 घंटे का समय दिया और कई आकर्षक उपहारों का प्रस्ताव दिया, लेकिन साहिबजादों ने इस्लाम धर्म स्वीकार करने से इनकार कर दिया। इस पर गुस्से में वजीर खान ने 26 दिसंबर 1704 को उन्हें ईंटों में चुनवा देने का आदेश दिया। दोनों भाइयों को अलग अगल बगल खड़ा कर दिया गया और उनके चारों ओर ईंट की दीवार खड़ी की जाने लगी। जब उनके कंधों तक दीवार बना दी गई तो नवाब में उन्हें, नवाब ने उन्हें फिर से इस्लाम स्वीकार करने का प्रस्ताव दिया, लेकिन आत्मविश्वास से भरे दोनों साहिबजादों ने उसका प्रस्ताव ठुकरा दिया। इसके बाद इन दोनों साहिबजादों की गर्दन काट दी गई। जब माता गुजरी जी को दोनों पोतों के बलिदान के बारे में बताया गया तो उन्हें अपने वीर पोतों पर गर्व महसूस हुआ। इसके बाद उन्होंने अपनी दोनों आँखें बंद कर ली और अपने प्राण त्याग दिए। गुरु गोविंद सिंह जी के अनुयायी एक व्यापारी टोडरमल ने इन तीनों के अंतिम संस्कार की अनुमति मांगी। इसके लिए उन्हें उतने ही सोने के सिक्कों का भुगतान करना पड़ा जितनी ज़मीन पर इन तीनों का अंतिम संस्कार किया गया। उस ज़मीन के टुकड़े पर बाद में गुरुद्वारा ज्योति स्वरूप बनाया गया। जिस स्थान पर साहिबजादों को ईंटों में चुना गया था, वहाँ पर गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहिब है और जिस स्थान पर तीनों को कैद किया गया था, उस स्थान पर माता गुजरी नामक गुरुद्वारा स्थित है।